नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य राजेश। Anokha sutra में आपका स्वागत है। आज मैं Anokha sutra के अंतर्गत एक ऐसे अनोखे सूत्र के बारे में बताने जा रहा हूं जिसके बारे में यह तो है प्रचलन में, परंतु क्यों प्रचलन में आया, कैसे आया, इसके पीछे क्या, क्या कोई साइंटिफिक रीजन है या ज्योतिष्य महत्वपूर्ण कारण है। ज्योतिष्य महत्वपूर्ण कारणों के विषय में मैं इस सूत्र को बताऊंगा। वह है आपके काले धागे से जुड़ी हुई, क्योंकि हम देखते हैं कोई हाथ में, कोई पैर में, कोई गले में काले धागे को हमेशा साथ रखते हुए। इसके पीछे क्या कारण है? जब बच्चे जन्म लेते हैं और जैसे जैसे वह बड़ा होने लगते हैं, उन्हें काले धागे का एक कमर में डारा पहनाया जाता है। यह क्या प्रचलन है हमारे देश में, इसके पीछे क्या कारण है? तो सबसे पहले इन कारणों का पता लगा लो, देखो कि क्या कारण है, क्यों kala dhaga हमारे प्रचलन में आया जो कमर में पहनने के लिए सबसे पहले दिया गया। दोस्तों, सर्वप्रथम मैं आपसे एक निवेदन करता हूं कि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, इसे जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि मैं आपको आगे उपयोगी ज्ञानवर्धक वीडियो, Totke, सूत्र बताता रहूंगा। सबसे पहली बात है कि जब भी बालारिष्ट, जो बचपन में मृत्यु होते थे बच्चों की, उसे अरिष्ट बालारिष्ट कहते हैं, बचपन में मृत्यु, जो 10-12 वर्ष तक बहुत तेज तीव्र गति से घटित होती थी, उसमें सबसे बड़ा कारण शनिदेव का होता था। क्योंकि चंद्रमा जब गलत घर में बैठ जाते थे 6, 8, 12 में, या अशुभ प्रभाव में होते थे और शनि की उस पर दृष्टि पड़ गई, तो माँ और संतान दोनों को कष्ट, संतान के ऊपर बालारिष्ट योग बन गया। तो पहली बात है कि शनि देव के द्वारा जो भी रोग, भय, परेशानी उत्पन्न होते हैं उसको इसमें लिया गया। दूसरी महत्वपूर्ण बात कि काले धागे को हमने कमर में क्यों नहीं दिया, कमर में क्यों पहनाया गया, गले में, हाथ में, बचपन में क्यों नहीं दिया गया? इसके पीछे भी एक रीजन है, क्योंकि पूरे शरीर का बीच का पोर्शन हमारा कमर होता है, जहां उसे बांधने की व्यवस्था है, जिसके परिणाम स्वरूप वह पूरे शरीर को बैलेंस रखता है, क्योंकि हमारा बैलेंस का केंद्र बिंदु हमारा नाभि होता है, जहां वह कमर में पहना जाता है। ये दूसरी महत्वपूर्ण बात हुई कि कमर में ही क्यों दिया गया। और शनिदेव, शनि की साढ़े साती, शनि की ढैया जब लगा बैठते हैं तो निश्चित जानिए कि आपके जीवन में भारी उतार चढ़ाव दिखना शुरू हो जाएगा और बच्चे को मृत्यु का भय अधिक रहता है, चोट चपेट का भय अधिक रहता है, गिरने का भय अधिक रहता है, रोग, नज़र, गुजर, टोटका ये सब प्रभावित करते हैं बच्चों को बहुत तेज़ी से साढ़े साती और ढैया में। इसलिए यह धागा महत्वपूर्ण हो जाता है बच्चों के लिए। अब इसमें क्या कारण है? शनिदेव का रंग काला, राहुदेव, केतुदेव के भी रंग को काला लिया गया है और जितने भी अरिष्ट बनते हैं इन तीनों का प्रभाव चंद्रमा पे, लग्न पे पड़ना चाहिए। यदि साढ़े साती ढैया हो तो अकेले शनिदेव काफी है। तो इन सब के रंग काला का प्रतिनिधि करते हैं, तो हमने काले धागे को लिया ताकि शनिदेव से जुड़ी हुई कोई भी उनके मन पसंद, उनको प्रसन्न करने वाली वस्तुएं को यदि हम अपने पास रखेंगे तो शनिदेव हम पर प्रसन्न होंगे। इसी को ख्यालों में रखकर ज्योतिषियों ने काले धागे का डारा पहनाने का व्यवस्था की गई। अब आगे जब बड़े स्थिति में आते हैं तो हम बड़े को देखते हैं, बड़े बुजुर्गों को कभी कलाई में बांधे हैं, कभी पैर में बांधे हैं। क्या है इसके पीछे कारण? जिनको बहुत नज़र लगते हैं या किसी तरह के टोने Totke जिनके ऊपर हावी होते हैं, इसका सीधा प्रभाव नज़रों से बचने के लिए काला टीका लगाते हैं। इसलिए जब भी कोई कमजोर तबदे का व्यक्ति होता है, जिसका विल बहुत कमजोर होता है, उनको बहुत जल्द नज़र लगते हैं। नज़र से बचने के लिए भी यह हमें पहनाया जाता है। और जब शनि की साढ़े साती या ढैया लगी होती है तो कमर के नीचे परेशानी महसूस होती है। हाथ में चोट लगना, पैर में चोट लगना, आंखों की प्रॉब्लम होना, गले के ऊपर की प्रॉब्लम होना, ये सारे के सारे शनिदेव के अंतर्गत आते हैं। कारकत्व के रूप में शनिदेव यहाँ प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। इसलिए उससे बचने के लिए जब हमें कमर के नीचे चोट लग रहे हैं, पैर में चोट लग रहे हैं या पैर में किसी तरह के दर्द है, कोई बीमारी है, छूटता नहीं है, तो हम पैर में काले धागे को बांधते हैं। पुरुष वर्ग दाहिने पैर में, स्त्री वर्ग बाएं पैर में। कभी-कभी देखा गया है जिस पैर में परेशानी हो उसी में बांधा जाता है। यह भी तरीका सही है।
हाथ के बारे में भी वही स्थिति बनती है कि जहां भी हमारे हाथ में प्रॉब्लम दिखते हैं उस हाथ में हम बांधते हैं। तो इस तरह यह प्रचलन में आया और यह इसलिए सक्सेस हो गया क्योंकि जिन लोगों ने इसे बांधा उन्हें लाभ दिखाई दिया, इसलिए यह प्रचलन में तेजी से आगे बढ़ता गया और आज उपाय के रूप में सारे जगह व्याप्त है। एक बात याद रखें, यदि आपके साथ ऐसी घटित हो रही है और आप काले धागे पहनना चाहते हैं या बांधना चाहते हैं तो एक बात जरूर ख्याल रखें, इसमें यदि आप शुभ मुहूर्त का प्रयोग करेंगे, शुभ दिन का प्रयोग करेंगे, उनका दिन का प्रयोग करेंगे तो आपको शीघ्र प्रभाव दिखेगा। शनिवार के दिन अभिजीत मुहूर्त में सात ग्यारह पैंतीस से बारह पच्चीस के बीच में ही इस धागा को आप बांधें या पहने, देखें चमत्कारिक लाभ देगा और जिस मकसद से आपने धारण किया है आपको लाभ दिखेगा। तो आप इस तरह इसका लाभ लें। धन्यवाद।